मस्कार दोस्तों, मैं वंदना नंदा, आपके सामने प्रस्तुत करने जारे हूं, वेब मॉरल स्टोरी की एक स्टोरी एक बार की बात है कि एक बच्ची मंदीर में आती, प्रभू को देख के मुस्कुराती, आंग बंद करती और अपनी प्रेयर स्टार्ट कर देती प्रभू को देख के मुस्कुराती और चली जाती, उसका रोज का ऐसे ही नियम था, बहुत छोटी सी बच्ची थी, पुझारी जी ने सोचा है, इतनी छोटी सी बच्ची है, ना तो इसको धरम का मतलब पता होगा, ना इसको प्रेयर का, ये करती क्या है, बोलती क्या है, तो उनकी उत्सुकता बढ़ने लगी, उन्होंने सोचा कि उसकी आने से पहले ही मैं उसकी स्थान के करीब बैट जाता हूँ, पता तो चले ही, ये करती क्या है, बोलती क्या है, तो आंग बंद करके पुझारी जी वहां बैट गए, बच्ची आई, अपने निश्चित स्थान खड़ी हुई और अपनी प्रेयर स्टार्ट कर दी, और चली की पुझारी जी को को समझ में नहीं आया, अब उन्होंने उनसे रहा नहीं गया, अब उन्होंने अगले दिन बच्ची आई तो उसको पूछा, कि बच्ची आप क्या बोलते हो, बच्ची बोली मैं तो प्रेयर को पांच बार सुनाती हूं, और बगवान को कहती हूं कि सारे शब्द तो इसी के अंदर ही होंगे ना, अपने आप अपनी प्रातना आरेंज कर लो, मैं तो मुझे जो आता है, मैं तो आपको सुना के चली, और प्रभु मुस्कुराते हैं, और मेरी प्रातना स्विकार कर लेते हैं, तो दोस्तों हमने इस से बच्ची से ये सीखा कि प्रभु को मन के भाव चाहिए, शब्दों के डिफिकल शलोका के कोई उच्छारन करने की जरूरत नहीं है, प्रेयर का मतलब होता है, प्रभु की करीब आना, जब हमारा मनी नहीं लगेगा शलोका में क्या बोल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, तो हम तो प्रभु की निकट आई नहीं सकते, तो प्रभु की निकट हम तब ही आपाएंगे, जब आपके मन के भाव प्रभु के भाव के साथ जुड़ें, मन की तार उनके साथ जुड़ें, जब हमारा हिरिदे निर्मल होता है, तो अपने आप वो भाव आ जाते हैं कुछ कहने के जरूरत नहीं है प्रभू को अराम से देखें अपने मनों भाव उन तक पहुंचाएं आपकी प्रेयर स्विकार कर ली जाएगी इसी को ध्यान भी कहा जाता है और ये बहुत यूनीक प्रेयर है अद्वित्य प्रेयर है अपना के देखिए मन शांत और निर्मल हो जाएगा नमस्कार जैहिन